सो अभी तक आप लोग कीबोर्ड का वीडियो phone से ही रिकॉर्ड करते आए हो, जिसमें phone के इस माइक से कीबोर्ड की आवाज़ रिकॉर्ड होती है। बट उसका प्रॉब्लम ये है कि उसमें काफ़ी बैकग्राउंड नॉइज़ आता है और जो ऑडियो क्वालिटी है वो काफ़ी कम हो जाती है। बट आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम सौ रुपये की इस चीज़ को यूज़ करके आपके कीबोर्ड का इंटरनल साउंड या फिर अंदर की आवाज़ जो रहती है उसे कैसे रिकॉर्ड करें। और इस वीडियो की खास बात यह है कि जब आप कीबोर्ड का वीडियो रिकॉर्ड करते रहेंगे phone से तो उसी के साथ में हमारा इंटरनल साउंड phone में ही रिकॉर्ड होगा। आई I mean mean, जो ऑडियो क्लिप है वो कहीं अलग से रिकॉर्ड नहीं हो रही है, उसी वीडियो से जुड़ी हुई रहेगी। सो आपका पोस्ट प्रोडक्शन में काफ़ी टाइम बचेगा और आप इसे डायरेक्टली अपलोड कर सकते हैं कोई भी social media platform पे। सो ये सब करने के लिए आपको चाहिए एक USB sound card, एक OTG adapter, इसके अलावा एक 3.5 mm वाला aux cable, एक थ्री पोल ऑडियो splitter, एक 6.35 mm वाला अडेप्टर और हेडफोन्स। इन सभी चीज़ों की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और टॉप पिन कमेंट में डाली है, तो वहाँ से आप इन्हें खरीद सकते हैं। और जो भी चीज़ें डाली है वो सभी वेरीफाइड है और इस मेथड में पक्के से काम करती है। सो सबसे पहले USB sound card ले लो और जो उसका माइक वाला पोर्ट है वहाँ पे आपको aux cable को लगाना है। अब जो ये aux cable का दूसरा एंड है वो लगेगा हमारे ऑडियो splitter में। अब जो ऑडियो splitter में आपको दूसरा पोर्ट देखने को मिल रहा है वहाँ पे आपको हेडफोन्स को कनेक्ट करना है और इसी में हमें हमारे कीबोर्ड की आवाज़ आएगी। अब फाइनली जो ये ऑडियो splitter है उसे आपके कीबोर्ड के बैक साइड में लगा दो, जहाँ पे आप यूजुअली स्पीकर्स या फिर हेडफोन्स लगाते हैं वहाँ पर। अभी आप देख सकते हैं जो मेरा कीबोर्ड है यहाँ पे बड़ा वाला पोर्ट है, इसी कारण से मैं six point three five M M वाला अडेप्टर यूज़ कर रहा हूँ। बट अगर आपके कीबोर्ड में थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला जैक है तो आप इसे डायरेक्टली लगा सकते हैं। सो इस USB sound card को phone में लगाने के लिए हमें इसे OTG adapter में लगाना है। अब फाइनली जो ये OTG है हमारे phone में लग जाएगा। अभी आप देख सकते हैं हमारी सारी चीज़ें प्रॉपरली कनेक्ट हो चुकी है। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप यहाँ पे पॉज करके इस डायग्राम को रेफर कर सकते हैं। सो अभी आपको phone में क्या करना है वो देख लेते हैं। सो सबसे पहले phone की सेटिंग्स में जाओ और वहाँ पर आपको अबाउट phone में जाना है और बिल्ड नंबर पे चार पाँच बार क्लिक कर देना है। सो ऐसा करने के बाद में आपका डेवलपर्स मोड चालू हो जाएगा। अभी आपको बैक जाना है और जो सेटिंग्स है वहाँ पे नीचे में स्क्रोल कर दो और वहाँ पे आपको डेवलपर्स मोड देखने को मिलेगा और उसे ओपन करके आपको USB debugging को ऑन करना है ताकि जो हमारा OTG है वो हमारे phone में डिटेक्ट हो। और ये सब कुछ करने से कोई आपका phone ख़राब नहीं होगा, सो टेंशन मत लेना। इस डेवलपर्स मोड को स्टार्ट करने के लिए कुछ डिवाइस में ऑप्शंस अलग रहते हैं, जैसे मेरे Poco F1 में MIUI version पे क्लिक करना पड़ता है तो जाके डेवलपर्स मोड चालू होता है। सो अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट कर देना। अभी आपको एक ओपन कैमरा नाम की ऐप है उसे इंस्टॉल करना है, क्योंकि जो हमारे phone की ऐप है इस मेथड में अच्छे से काम नहीं कर पाती। ओपन कैमरा को इंस्टॉल करने के बाद में आपको सेटिंग्स में जाना है इस आइकन पे क्लिक करके। अब इसके बाद में आपको वीडियो सेटिंग्स पे क्लिक करना है। अब नीचे स्क्रॉल करो और वहाँ पे ऑडियो सोर्स पे क्लिक करके आपको एक्सटर्नल माइक सेलेक्ट करना है। अब रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने के पहले आपको जो कीबोर्ड की वॉल्यूम है उसे 50% पे रखना है ताकि हमें डिस्टॉर्शन ना आए। अब फाइनली आपके phone को tripod पे लगा दो और रिकॉर्डिंग को स्टार्ट कर दो। और आप ये वाला सैम्पल भी सुन सकते हैं इसी मेथड से रिकॉर्ड किया हुआ।
जो लोग DSLR use करते हैं वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए, वो लोग Lexis audio editor install कर सकते हैं, ताकि जो आपकी ऑडियो क्लिप है वो अलग से आपको रिकॉर्ड होके मिले। और जो मैंने इनिशियल आपको चीज़ें बताई थी सेटअप करने की, वो सब कुछ सेम ही करना है आपको। वैसे मेरे साथ में कभी ऐसा हुआ नहीं है, बट अगर आपके वीडियो में आपको कोई इलेक्ट्रिक स्टटर या फिर नॉइस सुने आए तो आप Lexis Audio Editor में नॉइस रिडक्शन कर सकते हैं। सो बस यार यही था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करना, और मैं बहुत ही जल्द प्रोफेशनली कीबोर्ड को कैसे रिकॉर्ड करना है उसके ऊपर एक वीडियो डालने वाला हूँ। सो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन भी दबा देना। इसके अलावा आपको कुछ भी डाउट्स हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, या फिर अगर आपको मुझसे वन ऑन वन बात करना है तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर दीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग और अगले वीडियो में मिलते हैं।